आप देख रही है MNS News, सच ज़रूरी है भूल कर भी ना करें इस गोवर्धन पूजा के दिन ये काम नहीं तो भारी पड़ सकता है नमस्कार मैं हूँ आपके साथ मर्शी तो आईए आगे जानेंगे इस कारेक्रम में गोवर्धन पूजा के बारे में कि क्या करें और क्या ना करें माननेता है कि इस दिन जो भी भक्त श्रद्दा भाव के साथ पूजन करता है उसे सभी पापों से मुक्ति मिलती है और मनो कामनाओं की पूर्ती होती है वही ऐसी माननेता है कि पूजा के दौरान कुछ गलतियों को करने से बचना चाहिए जिससे घर की सम्रदी बनी रहे आईए जोतिशा चारे डॉक्टर आर्ती दहिया जी से जाने की गोवर्धन पूजा के दिन आपको किन गलतियों से बचना चाहिए कभी भी गोवर्धन पूजा घर के बंद कमरे में नहीं करनी चाहिए ऐसा माना जाता है कि बंद जगा पर की गई पूजा इश्वर को स्वीकारे नहीं होती है यही नहीं जोतिश के अनुसार भी इस दिन बंद कमरे में गोवर्धन पूजा करना अशुब माना जाता है यदि कोई ऐसा करता है तो उसके घर की सुक सम्रद्धी कम होने लगती है हमेशा गोवर्धन पूजा खुली जगह जैसे घर के आंगन बालकनी या छट में ही करे गोवर्धन पूजा के दिन मुख्य रूप से गायों की पूजा का विधान है इस दिन गोव पूजा से घर की सुक सम्रद्धी में बढ़ोतरी होती है या पर्व भगवान श्री कृष्ण से संबंदित है जो खुद को गोपाल कहते थे जिसका अतात पर ये गायों को पालने वाला होता है इसलिए गोवर्धन पूजा के दिन कभी भी गाय या किसी अन्य जानवर का अपमान ना करे इस दिन यदि आप गोव माता को गुड और रोटी खिलाती है या अन्य सामगरी का भोग लगाती है तो आपके जीवन में सदेव खुशाली बनी रहती है जिल्धा तता सबी देश्वासियों को उपविभागिया अभियांता बाग इटियाडों अरजुनी मोर्गा की और से दिपावली की हादि शुब काम नाए जिल्धा तता सबी देश्वासियों को उपविभागिया अभियांता लगू पाट बन्धारे विभाग अरजुनी मोर्गा की और से दिपावली की हादि शुब काम नाए ऐसी मान्यता है कि यह पूजा सुहागिन महिलाओं के लिए बहुत खास होती है इसलिए इस दिन आपको भूल कर भी काले कपड़े नहीं पहनने चाहिए यही नहीं इस दिन गंदे कपड़े पहन कर पूजा ना करे ऐसा करने से पूजा का पूर्ण रूफ फल नहीं मिलता है इस दिन यदि आप हलके पीले या नारंगी रंग के कपड़े पहनेंगी तो यह आपके जीवन में सौभागे लाएगा कभी भी गोवर्धन पूजा अकेले एक महिला को नहीं करनी चाहिए यदि आपके घर में ज्यादा लोग नहीं मौजुद है तो आपको अन्य रिष्टदारों के साथ ये पूजा करनी चाहिए मानने था है कि इस पूजा में सम्मिलित होते हैं उतना ही आपके आने वाले जीवन के लिए अच्छा माना जाता है और घर में सदयव खुशाली बनी रहती है हमेशा परिवार के सदस्यों को एक साथ गोवर्धन पूजा करनी चाहिए जोतिश में अकेले पूजा करना अशुब माना जाता है पूजा के दोरान आपको कभी भी गोवर्धन पूजा को अधूरा नहीं छोड़ना चाहिए ऐसा माना जाता है कि गोवर्धन परिक्रमा हमेशा नंगे पैर ही करनी चाहिए जोतिश में गोवर्धन परिक्रमा को कभी भी बीच में छोड़ कर अन्य काम नहीं करने चाहिए इस दिन भूलकर भी मास, मदीरा या अन्य तामसिक वस्तूओं का सेवन ना करे जिल्ला तता सभी देश्वासियों को तहसिलदार गोरे गाउं की और से लिपावली की हाद शुपकाम नहीं गोवर्धन पूजा की दिन यदि आप बिना किसी गलती के नियमों का पालन करते हुए विधी विधान के साथ पूजन करती है तो आपके घर में सद्यव खुशाली बनी रहेगी मैंने जो यह अभी आपको जानकारी दी उमीद है कि आप सभी को अच्छी लगी होगी तो मिलेंगे हम आने वाले कारेक्रम में तब तक बने रहे हमारे साथ मतलब MNS News Live के साथ देखते रहे है MNS News Live नमस्कार और आप देख रहे है MNS News